हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज देखिए मैं आपके लिए इस ब्यूटीफुल design की वीडियो लेके आई हूँ और ये border design बना सकते हैं या फुल cardigan में डाल सकते हैं, आप दोनों तरीकों से इसे बना सकते हैं। ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारा design बनता है, जिग जैग शेप भी ले लेता है इस तरह से। आप चाहो तो इसे border में भी डाल सकते हो या फिर आप हाफ में इसे डालिए और ऊपर से चाहे प्लेन बना लीजिए तो भी ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारा design बनेगा। देखिए इस तरह से, सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से इसकी पूरी रो जितनी भी सिलाइयाँ डलेंगी ना उल्टी तरफ से ये सारी उल्टी उल्टी ही डलेंगी। तो आप इसे kurti में, अपने स्टॉल वगैरह में, शाल में ऐसे बनाइए इसे, या फिर फ्रॉक वगैरह बनाना चाहते हो उसमें डालिए, अपने फुल cardigan में डालिए, या फिर आप इसे jacket वगैरह में, चाहे पूरा इसे ऐसे ही design को डाल लीजिए, चाहे border बना लीजिए, ये आपकी चॉइस होगी। और देखिए ये कितना सुंदर, कितना प्यारा, बहुत लाजवाब सा देखिए ये design है। बनाने में भी बिल्कुल आसान। तेरह तेरह के मल्टीपल से इसके लिए फंदे डालने हैं, दो फंदे हमने एक्स्ट्रा लेने हैं। तेरह तेरह के मल्टीपल से देखिए तेरह फंदे, तेरह फंदे, तेरह फंदे, तेरह फंदे, तेरह फंदे ऐसे करते हुए जाना है। लास्ट में ये दो फंदे हमें एक्स्ट्रा चाहिए, तो अच्छे से ये design हमारा सेट हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने फंदे डाले हैं ट्वेंटी एट फंदे, अट्ठाईस फंदे लिए हैं मैंने सिलाई में। तेरह के मल्टीपल से ट्वेंटी सिक्स हो गए, तेरह दूना छब्बीस और दो फंदे जो एक्स्ट्रा लेने थे, अट्ठाईस फंदे लिए हैं। ठीक है, सिर्फ चार सिलाइयों का design है ये हमारा, लेकिन यहाँ पर फंदे डालने के बाद जो फर्स्ट रो हमने डालनी है ना, दो रो, वो बेसिक रो है, तो ये पूरी हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। फंदे आपने जब डालने हैं थोड़ा सा ढीले हाथ से डालने हैं, बहुत ज़्यादा भी लूज नहीं डालने हैं, लेकिन आप देख रहे होंगे मैं बना रही हूँ तो ये बड़े आराम से सारे फंदे बन रहे हैं। तो ऐसे ही आपने भी फंदे डाल लेने हैं और ये पूरी रो इसी तरह से हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। अब उल्टी तरफ से भी पूरी रो हमने उल्टी बना लेनी है इसी तरह से। उल्टी तरफ से जितनी भी सिलाइयाँ पड़ेंगी ना हमारी, जाली वाले फंदे होंगे या सिंपल, वो सारे ऐसे ही सिंपल हमने उल्टी उल्टी रो डालते जाना है। ठीक है, सिर्फ चार सिलाइयों का हमारा design है। दो सिलाइयाँ तो उल्टी तरफ से उल्टी डलेंगी, दो सिलाइयों में ये design डलेगा। बहुत आसान है, बड़े आराम से बिगिनर भी इसे बना लेंगे। तो पहले ये रो कंप्लीट कर लेते हैं।
अब सीधी तरफ़ से देखिए, ये फ़र्स्ट फंदे को उतारेंगे, ये एक फंदा सीधा, ठीक है। अब इन दो फंदों को छोड़ दीजिए, यहाँ से आपने रिपीट पैटर्न स्टार्ट करना है। धागा अपनी तरफ़ करना है, धागा अपनी तरफ़ करते हुए यहाँ पर ऐसे उल्टा घुमा लेंगे इस तरह से, ठीक है, उल्टे की तरफ़ से। और ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, और यहाँ पर अब कर देंगे इन तीन फंदों को एक, तीन का एक। अब फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब धागा अपनी तरफ़ रखेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये दो फंदे सीधे। अब ये तेरह फंदों का हमारा डिजाइन बन गया है। इन्हीं तेरह फंदों को आपने रिपीट करते जाना है। इन दो फंदों को छोड़ेंगे, यहाँ पर हमने जाली डाली, ये चार फंदे उल्टे, तीन का एक कर दिया, फिर से ये चार फंदे उल्टे, फिर से जाली डाली, दो फंदे सीधे। देखिए ये इन दो फंदों को छोड़ेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। अब फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, ऐसे उल्टे की तरफ से इस तरह से धागा घुमाएँगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे उल्टे बनाने के बाद यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन का एक कर देंगे। तीन का एक करने के बाद फिर से चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब धागा अपनी तरफ रखेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे और ये लास्ट के दो फंदे सीधे बना लेंगे। इसी तरह से आपने फर्स्ट रो बनाकर इसकी कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो उल्टी तरफ से पूरी हमने उल्टी बना लेनी है। इस फर्स्ट फंदे को उतारिए, ये सारे फंदे देखिए, ये जाली वाले फंदे को भी ऐसे उल्टा ही बनाते जाएँगे इस तरह से। अब सीधी तरफ से थर्ड रो है ये हमारी, फर्स्ट फंदे को उतारेंगे। फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद एक फंदा सीधा, ठीक है। फिर धागा अपनी तरफ किया था पहले हमने, ऐसे उल्टे की तरफ से घुमाते हुए यहाँ पर चार फंदे उल्टे बनाए थे, ठीक है। लेकिन अब थर्ड रो में हमने क्या करना है, धागा अपनी तरफ करना है। अब इन चार फंदों को सीधा बनाना है। यहाँ पर जाली तो हमने डालनी ही है, धागा अपनी तरफ करते हुए ये फंदा सीधा बनाएँगे, ये जाली डल गई हमारी, ठीक है। अब ये चार फंदे, एक, ये दो, ये तीन, ये चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे एक, दो, तीन। इन तीन फंदों को तीन का एक कर लेंगे। इस तरह से तीन का एक करने के बाद धागा दूसरी तरफ़ चार फंदे सीधे। एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ़ करेंगे, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये दो फंदे सीधे बना देंगे इस तरह से। तो ये तेरह फंदों का डिजाइन हो गया हमारा। इस दो फंदों को छोड़िए, पहले जाली डालेंगे, चार फंदे सीधे बना लेंगे, फिर यहाँ पर तीन का एक करेंगे, फिर से चार फंदे सीधे, जाली डाली, दो फंदे सीधे। इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा अपनी तरफ, यहाँ पर जाली डालेंगे, ये एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ, या तीन फंदों को एक साथ लेंगे, तीन का एक कर देंगे, धागा दूसरी तरफ, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर से जहां पर जाली डालेंगे और ये लास्ट के दो फंदे सीधे। ऐसे करते हुए पूरी रो थर्ड रो बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब फोर्थ रो उल्टी तरफ से बनाएंगे और ये पूरी उल्टी उल्टी बनानी है हमने। इस फर्स्ट फंदे को उतार देना है और ये पूरी रो उल्टी इस तरह से। तो ये रो कंप्लीट कर लेते हैं ऐसे ही उल्टी उल्टी बनाते हुए। ये चार सिलाइयों का हमारा डिज़ाइन यहीं पर बनकर कंप्लीट है। इसके बाद देखिए आपने क्या करना है, ये दो फंदे सीधे यहाँ पर जाली डालेंगे लेकिन उल्टा बनाते हुए, ठीक है। ये एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे, यहाँ पर तीन का एक करेंगे, फिर से चार फंदे उल्टे, फिर से जाली डालेंगे और दो फंदे सीधे। ऐसे ही पूरी रो में आपने कंटिन्यू डालते जाना है। तो इस तरह से ये ब्यूटीफुल design आपका रेडी हो जाएगा। बहुत सुंदर, बहुत प्यारा और बहुत आसान भी है ये design बनाने में। तो अगर आपको ये मेरा design अच्छा लगा हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो, मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.